तो ये जो complete PC build आप देख रहो हो ना ये 10,000 से भी कम के अंदर बनके radio चुपा है और इसके अंदर अपन high level के gaming कर पाएंगे editing software को चला पाएंगे in fact ये इस computer के अंदर अपने को RAM भी ज़्यादा मिलती है तो अपन multitasking भी कर पाएंगे लेकिन गाईस एक बात यहाँ पर ध्यान रखना अगर आपको ये सारे काम करने ना अंडर 10,000 के बज़ड में तो अपने को right component select करने पड़ेंगे तब जाकि ये सब काम अपन कर पाएंगे और इसी के साथ जो मेरे पुनाने subscriber है तुमें तो पता होगा कि इससे पहले भी अपने एक वीडियो बनाई थी complete PC setup के उपर और उस वीडियो के अंदर तुमने इतना तगड़ा रिसमों से दिखाया कि वीडियो का next part तो बनता ही है साथ में subscribe भी बनता है तो इतने महेंगे monitor तो अपन बंगवा नहीं सकते है तो सारा budget यह अपना monitor में चल जाएगा तो इसलिए मैंने एक Geonics brand का monitor यहां पर select कर रखा है यह 19.5 इंच का monitor है और यह 3,600 रुपे की something अपने को मिल रहा है तो अपन सबसे पहले इस monitor को भाई कर लेते है तो अपन यहां पर monitor तो select कर लिया है अब अपन सबसे main part अपना CPU select करेंगे तो यहां पर अपन सर्च करेंगे CPU under 10,000 तो काईस अपन यहां पर CPU को तो select कर लिया है लेकिन ज़्यादातर जो CPU है ना भाई वो 10,000, 8,000, 12,000 even 40,000 की भी CPU अपने को मिल रहा है सीथी से बात है कि इतना महिंगा CPU को तो अपने मंगवा नहीं सकते है तो काईस काफी देर research करने के बाद मुझे एक CPU यहां पर मिला HP brand का और यह CPU के अंदर अपने को 8GB की RAM and 500GB की HDD मिल रही है और सबसे solid बात यह है कि यह computer जिस rate में अपने पास आ रहा है अपने को बहुत ही तकड़ी price में मिला है जिसके अंदर अपने को भर भर के specification मिलती है तो काईस order करने के बात जो monitor का बहुत से कुछ इस टाइपस अपने को मिलेगा और यह जो monitor है यह 19.5 इंचका है मतलब यह अच्छा कासा बड़ा monitor है almost 20 इंचका है यार यह इसके लगा इस monitor की एक तरफा बात यह है किसके अंदर accurate color अपने को मिलेंगे क्योंकि यह 100% S8GB के साथ आ रहा है अब दोस्तों दूसरे नमर पर जो अपना main मसाला है वो है अपना यह वाला तकड़ा CPU भाई यह जो CPU है ना यह इतनी कम price में आने के बाद भी इतनी तकड़ी performance अपने को दे रहा है मैंने कभी सोचा भी नहीं था देखो मेरे भाई एक बात मैं आपको पहले बता देता हूं कि यह pre-built machinery है मतलब यह pre-built computer है इसके अंदर मैंने भी कोई component को add-on नहीं करा है यह company से बना बनाया मेरे पास आया यह CPU काफी compact है, slim design के साथ आ रहा है, front side में अपने को HP की branding मिल जाएगी और उसके अलावा यहाँ पे 2 USB के port है और यह वाला जो port है ना भाई, यह floppy disk सेगा है मतलब come on यार, 2024 चल रहा है और आज के टाइम पे floppy disk से कोन यूज करता है यार लेकिन इसके अंदर अपने को floppy disk सेगा एक port मिलेगा अपर audio jack का port है और एक cd drive भी इसके अपने को मिलता है जो कि कभी का बार काम आ जाता है उपर की तरब अपने को power owner का button मिलेगा और या ला जिश्टिगर है ना इसके अंदर seller की सारी information है जो किस जाइट से बात थे मैं आपको नहीं बताने वाला पिछे की तरब अपने को against 2 USB के port मिलेगा एक ethernet का port है, vj का port है, hdv का port है और नीची की तरब अपने को 3.0 वाले 2 USB का port मिलते है और कुछ audio और mic के jack अपने को नीची की तरब मिल जाएगे और नीची की तरब अपने को power port मिल जाएगा अब एक CPU देखने के मामले में कैसा भी हो लेकिन जब तक उसकी performance अपने को अच्छे नहीं मिलेगी अपने होगो किसे काम का नहीं है तो इसकी जो टेकनिकल बात चीत है वो भी मैं आपको बता देता हूँ भाई जी सप्राइस के अंदर या रहा है ना इसके अंदर अपने को 8GB के रह मिलती है 500GB के HDD मिलती है i3 का port generation अपने को processor मिलता है जो कि इस rate के अंदर मिलना next to impossible था यार अब गाईस एक बात समझना वाली यहां पर यह है कि यह जो PC है ना यह कुछ है इस टाइप के box में अपने पास आया है और यह renewed mini PC है अब गाईस actual में renewed का मतलब क्या होता है और इसके वज़े से अपने को सारे project सस्ते में क्यों मिलते है यह मैं आपको थोड़ी है देर में बता हुआ अब देखो भाई यह जो PC था ना यह renewed है इसी वज़े से यह इतना सस्ते होने के बाद भी 25-30,000 के computer या laptop जैसी performance अपने को दे सकता है मतलब जो भी काम आप यह 25-30,000 के computer के अंदर करते हो ना वो सारे काम यह computer आपको करवा कि देगा इतनी कम प्रैस में तो देख लेते कौन-कौन से काम अपने इसमें कर सकते है तो काईस अपने अपने PC था उसका पूरा setup यहाँ पर complete कर लिया है अब एक-एक करके अपन सारी चीज़ें आपने टेस्ट करेंगे तो सबसे पहले अपने PC को ओन करते हैं और चेक करते हैं कि इसका voting time कितना है अब जाके यह ओन हुआ है लगबक इसने 30 से 40 सेकंड लिये ओन होने के अंदर और यह एक मिनट तक भी इसका time duration जाएगा अब सबसे पहले अपन इसका task manager open कर लेते हैं क्योंकि एक computer की असली अवकाद इसके task manager से पता चलती है और सारे stack अपने सामना जाएंगे कि performance, shd और memory के उपर कितना load आ रहा है तो CPU के उपर बहुत ही कम यहाँ पर load अपने को मिल रहा है और यह ही stack यहाँ पर भी अपने को show जाएंगे अब एके करके अपन सारी चीज इसके अंदर test करेंगे तो सबसे पहले अपन यहाँ पर chrome को open कर लेते हैं तो एके करके अपन बहुत सारे टेप इसके अंदर open करेंगे और देखते हैं कि उसके बाद इस computer का जो stack के वो case अपने को मिलता है मैंने यहाँ पर जितने भी essential tape होती है जितने भी day-to-day task के अंदर अपन चीज़े यूज़ करते हैं और सारी में open कर लिए तो देखते हैं कि अपने को अब यहाँ पर जो stack हो कैसा है तो memory अपनी 32% use हो रही है and CPU यहाँ पर 12-15% के आसपा से use हो रहा है HDD के उपर load है और HDD पर हमेशा ही load आता है SSD के अंदर use हुई नहीं है अब one by one अपन सारी चीज़े test कर लेता है तो YouTube इसके अंदर proper काम कर रहा है and prime video भी इसके अंदर proper यहाँ पर चल रही है इसका लावा education की जो application होती है या website होती है वो भी अच्छी तरगे से काम कर रही है 3D design की website भी चल रही है and fidgets वाला जो सफचादा popular है खेर इसमें तो login करना पड़ेगा and अगर आपको online coding करनी है तो उसका भी live यहाँ पर पूरा section चलता है hello अच्छा code ही गलत था तो सारे टेप इसके अंदर proper काम कर रहे है and tape के अंदर मैं multitasking भी अगर करके आपको बताऊ तो proper तरीके से PC यहाँ पर अपना काम कर रहा है कई से कई ते कोई problem नहीं आ रही है तो multitap भी अगर आप open करते हो chrome के अंदर and उनके बीच मulitasking करते हो तो देखो यार कितनी smoothly सारा काम हो रहा है computer बहुत ही अच्छी तरीके से performance यहाँ पर अपने को दे रहा है अब यार एक चीज में आपको बता हूँ इन सभी की बीच में आसानी से में toggle कर रहा हूँ इन सभी की बीच में जो performance मुझे मिल रही है वो बहुत ज़्यादा तकड़ी और solid है अब मैं यहाँ पर 4K वीडियो को play कर लाता हूँ उससे Ultra HD होता है वहाँ तक इसके अंदर वीडियो प्ले कर सकते हो जब तक कोई problem यह आएगी बट 4K को यह unfortunately support नहीं करेगा अब देखो तुम में से काफी लोग ऐसे भी है जो की computer को gaming के लिए भी भाय करते तो इसमें पर कौन-कौन से game खेल सकते है चलो मैं आपको बता देता हूँ जैखो भाई इसके अंदर जो प्रोसेसर यूस हुआ है ना उसके अंदर अपन gaming तो कर पाएंगे लेकिन casual level की जैसे कि CSGO वाला गेम इसके अंदर आसानी से काम करेगा वेलोडेंट जैसे एक high incentive game भी यह computer यहाँ पर support करेगा वो भी आप emulator के through इसमें play कर सकते हो यार अब सबसे last time में अपना जो GTA 5 अला game है देखो उस game को भी मैंने इसके अंदर play तो कर रहा था मतलब play ही कर रहा था वो चला नहीं क्योंकि GTA 5 को जब मैंने इसके अंदर low setting के अंदर भी चलाने की कोशिश कर रही ना तब भी मुझे 4-5 fps ही मिल पा रहते है जो की 100% playable नहीं है मेरे भाई तो यह computer के अंदर आप सारे काम तो कर पाऊगे लेकिन GTA 5 को बोल जाना अब देखो जरूर ही नहीं कि कोई बंदा सिर्फ ए computer के अंदर gaming करें वो दूसरे productivity काम भी तो करेगा जैसी कि Photoshop है तो basic level के editing करते हो या layer यूज करते हो तो Photoshop चल जाएगा लेकिन बहुत ही basic level की और जब मैंने Chrome के अंदर multiple tab भी open करके देखे तब भी यह computer hang भी नहीं हुआ और lake भी नहीं हुआ इसके लगा MS Surface के जितने भी software है वो तो इसकंदर 100% काम करने ही वाले थे तो उनको भी मैंने एक बाद check out करके देखा तो सारे software के अंदर काम कर रहता है अब मेरा भाई यह अपना पूरा computer system था ना obviously यह under 10,000 के budget में अपने बिल्ड करा है तो performance से अपने को ना limited मिलती है कोई एक सी extreme लोगी performance नहीं मिलेगी लेकिन अगर आपका budget कहीं ना कहीं यहाँ पर 25-30,000 रुपेगा है तो मैं आपको यहाँ पर suggest करूँगा एक बहुती तगड़ा FireDV नहीं यह वाला Scult Sense का अगनी mini PC विसे इसकी वीडियो में ना बना रखी है यह छोटा जरूर है लेकिन 10 times faster है उस computer के compare में तो अगर आपको यह खरीदना हो यह इसके बारे में information चाहिए हो तो यह वाली वीडियो जाके देख लेना link description में और i button में मिल जाएगी हमेशा की तरह अब यह जो अपना पूरा computer setup था था यह under 10,000 में अपने बिल्ड करा था लेकिन सबसे जरूरी जो अपना CPU था ना उसकी price कितनी है वो जानका आप हरान हो जाओगे भाई यह HP का computer अपने को i3 processor के साथ है सिर्फ पर 500 रुपे में मिला है बिल तुमारे सामने वीडियो का post करके आराम से देख लेना सबूत की तोड़ पे अब तुम लोग सोच रहोंगे कि भाया i3 और 8GB RAM के साथ यह PC 500 रुपे में कैसा सकता है तो मैं तुम्हें बता दूँ कि यह अपना एक renewed PC है अब renewed का मतलब क्या होता है यह थोड़ा killer तुम समझ लो एक बार देखो कोई भी बन्दा को computer खरीता है Amazon से उसके computer में कोई भी problem आ जाती है तो वो company वाले को वापिस से return करवाता है और एक बार जब return करावा computer system company वाले के पास आ जाता है तो company वाले उसको repair करते देन उसे renewed के नाम पे वापिस से Amazon के उपर sale करते तो यह जो computer था ना इसे वज़े से अपने को थोड़ा बहुत गंदा मिला और इसे वज़े से यह नहीं जैसे condition मिन था लेकिन मेरे भाई तुम्हें घबराने के आप बिल्कुल भी जरूत नहीं है क्योंकि अगर आप कोई भी renewed product Amazon से बाय करते हो ना तो इसके अंदर आपको 6 महीने की seller warranty मिलती है तो कई से कई तो कोई problem नहीं है अगर आपका budget यह पे under 10,000 था ना तो इस PC को आप बाय कर सकते हो अब इसके साथ एक बात तो सुन लो जाते जाते है यार अगर तुम्हारा budget यह आपे 20 से 25 जार रुपे है और उसमें आपको GTA 5 जैसे गेम भी खेलने है high performance टास्क भी करने है तो यह वाला mini PC की वीडियो जाके देख लेना इससे type की जो mini PC होते है ना इनके अंदर अपन सब कुछ कर सकते है लिटरली सब कुछ तो जाके देख लेना और चैसे आप सब्सक्राइब भी करते है मिलता हो नेक्स्ट वीडियो में